नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama TV पे। मैं पूनम आपके साथ। असम के सीएम हिमंता बिस्वा शर्मा ने सोमवार को दावा किया कि झारखंड में परिवर्तन की लहर चल रही है, भाजपा की सरकार बनेगी, हम नया और विकसित झारखंड बनाएंगे। वादा किया सरकार बनने पर 5 लाख गरीबों को आवास देंगे। कहा कि झामुमो ने वादा किया था कि बेटियों की शादी में 51,000 रुपए के सोने का सिक्का देंगे। लोगों से पूछा किसी बहन को 51,000 रुपए का सोना मिला क्या? हेमंत सोरेन ने कई वादे किए थे, कोई भी पूरा नहीं हुआ। ऐसे में मैया योजना भी सिर्फ दिखावा है, असली विकास भाजपा के साथ ही संभव है। सोमवार को हेमंता टाटीसिलवे में आयोजित परिवर्तन यात्रा के समापन समारोह को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि कुछ दिन पहले उत्पाद सिपाही की दौड़ शुरू हुई, जिसमें 18 युवाओं की मौत हो गई। सरकार जिन युवाओं का निधन हुआ है उनके परिवार के सदस्यों को वह नौकरी दे। सरकार अपने बारे में दिन भर बोलती रहती है। मियाँ बीवी एक दूसरे के बारे में बातें करते हैं जैसे कोई सिनेमा चल रहा हो, मैं हूँ तुम हो एक दूसरे के लिए। हिमंता ने कहा कि झारखंड में भाजपा की सरकार बनते ही घुसपैठिए कानूनी धक्के से बाहर किए जाएंगे। 20 सितंबर से बोगनहड़ी से परिवर्तन यात्रा शुरुआत हुई थी। ये यात्रा अपने अंतिम चरण में है। 2 अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हजारीबाग आएंगे। इसके साथ ही झारखंड विधानसभा चुनाव का बिगुल बज जाएगा। हमें इस विधान चुनाव में भाजपा की सरकार बनानी है और एक नया झारखंड बनाना है। कार्यक्रम को रक्षा मंत्री, राज्य मंत्री संजय सेठ, नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी और पूर्व सांसद समीर उरांव सहित कई वरिष्ठ भाजपा नेताओं ने संबोधित किया। हेमंता ने कहा कि हेमंत सोरेन ने युवाओं से वादा खिलाफी की है, वे झारखंड के युवकों से माफी मांगे। झारखंड के युवा इस बार उन्हें औकात दिखाएंगे। उन्होंने कहा कि जब रघुवर सरकार थी तब झामुमो ने कहा था कि अगर उनकी सरकार बनती है तो हर साल 5 लाख लोगों को नौकरी देंगे, लेकिन हर बार परीक्षा के पेपर लीक हो जाता है और युवाओं को नौकरी नहीं मिलती। झारखंड में अधिकतर परीक्षाओं के प्रश्न पत्र लीक हो जाते हैं। इसी के साथ बने रहे Raaznama TV के साथ। धन्यवाद।